Hello Friends, Welcome Back Friends, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि मेरे सारे Permanant Flowering Plants में बहुत कम हो गई है Flowering और ये देखिए ये Hibscus का plant ये भी permanent flowering plant है और इसमें कितनी कलिया आ रही है और इस plant को मैंने March में कटिंग से लगाया था तो इस टाम तो मैं वीडियो नहीं बनाती थी लेकिन सब्टेंबर में मैंने इस प्लांट की केर और कटिंग की वीडियो आप लोगों के साथ शेयर की है इस पर पूरा गर्मी फ्लावरिंग हुई है और देखिए अभी भी कितनी कलियां आ रही है तो इस तरह जब कटिंग से कोई पौधा लगाईए उनमें फूल आते हैं कलियां आती हैं तो बहुत खुशी मिलती है और जब सीर से लगाईए तो और भी मज़ा आता है देखिए ये गौंफरेना मैंने सीर से लगाया है और इधर ये जो फोगेंविल्या रखा है इसको भी कटिंग से तयार किया ये वाला फोगेंविल्या भी मैंने कटिंग से ही लगाया है तो इस तरह कटिंग से और सीर से प्लांट्स लगाने का मज़ा आ गया ना तो फिर लगता है कितने सीर से लगा लो कितने plants लगा लो इधर जितने भी plants है friends ज्यादा तर मैंने cutting से तयार किये हैं और कुछ सीठ्स से भी लगाया है और कुछ मैं खरीदती भी रहती हूं अभी मैं दो दिन पहले nursery गई थी तो कुछ winter के flowering plants लाएं हूं और flowering plant के साथ साथ friends अगर सबजियां garden में लगा लो तो all भी मज़ा आता है gardening complete हो जाती है देखिए छोटा सा tomato कितना प्यारा लग रहा है तो इस तरह आकर देखते रहो कि फूल आए की नहीं फल आए की नहीं तो बड़ा मज़ा आता है और बहुत खुशी मिलती है उसको आकर देखते रहो और यहां पर 9 महले तो बहुत गर्मी पढ़ती है तो बहुत ज्यादा तो मैं plants नहीं लगा पाती गर्मी में तो में जून में तो 50-50 तक temperature यहां बहुत जाता है और लेकिन मैं लगातार cutting seeds plants यह सब लगाती ही रहती हूं कुछ तो चलेगा देखिए मैं कुछ winter flowering plants लेकर आई हूं यह है petunia और यह red color में है वैसे तो petunia में white, purple, pink बहुत सारे shades वाले भी आते हैं लेकिन red बहुत ही प्यारा लग रहा था मुझे तो मैं दो लेकर आई हूं एक तो यह और एक यह वाला red दो लेकर आई हूं मैं और काफी छटे छटे pots में हैं और काफी अ plants मेरे खराब हो गए यह जो सूख गए हैं उन्ही को खाली करके लगाना पड़ेगा और यह एक और petunia है यह वैरिगेशन वाला है इसमें यह देखिए pink में white white सी line है इसमें परपर में भी pink पर ला परपर में white white line थी और red का में देख रही थी यह red का shade वाला वैरिगेशन वाला मुझे मिल जाए लेकिन वह नहीं था इनके पास तो मैं यही वाला लेकर आ गई हूँ और देखिए इसके नीचे की पत्तियों में कुछ leaf minor भी है तो यह nursery वाले plant की बहुत क्या नहीं करते हैं फूल खिला कर रखते हैं और कुछ marigolds भी लाई हूँ यह यह dorf वाला वराइटी है इसमें बहुत हाइट नहीं जाती है प्लांट काफी बुशी सा हो जाता है और कलिया बहुत आती है अब फूल बहुत पूरा भरा रहता है कितना प्यारा लग रहा है यहां पर इसको मैंने रखा तो तो इस तरह चोटे-चोटे से pot में है यह अगर इनको रिपौर्ट करते हैं तो यह काफी अच्छे गने और काफी अच्छे गने और काफी फ्लाविंग करेंगे है वियरत दो бук हेई और यह मुझे में भी औरेंज मुझे मिला तो मैं जीनिया भी लेकर आई हूँ ये येलो और ये औरेंज मेरी गोल्ड दो कितना प्यारा दिख रहा है और ये वाला जीनिया है तो जीनिया में और मेरी गोल्ड में दूर से फ्लावर में ज्यादा फरक में मालूम पड़ता जब आप पास में देखेंगे तो जीनिया में इसकी अलग होती है लेव का शेप अलग होता है फ्लावर का भी अलग होता है यह देखें आप यह डिफरेंस देखें यह है जीनिया और यह इस साइट मेरी गोल्ड है दोनों के फ्लार्स यलो या औरेंज औरेंज पास पास हैं तो काफी ध्यान से देखिए तो पता चले यह है डैंतर्स यह भी मैं एक प्लांट लेकर आई क्योंकि जो मैं अक्टूबर में लाई थी वो सब इतनी तेज धूप हुई कि सारे प्लांट मेरे जल गए छोटे-छोटे से थे दो-दो-तीन-तीन पत्तियों कि वो जल गए तो मै यह लेकर के आई हूँ अब यहां पर नवंबर तक बहुत तेज धूप और गर्मी थी और एक और मेरी गोल कर लेकर आई हूँ यह है बहुत छोटे-छोटे यह भी है तो यह है जाफरी जाफरी में यह औरंज सा यलो औरंज दोनों का शेड होता है और बहुत अच्छी और लेकर आई हूँ यह मैं उल्सार के घराए तो गंचेह नहीं प्लावरिग है साल लेकर आती नहों मैं 05 we also up ह fel किश्टल है और मुझे आ रहेसे आई मिला इती मिलतेम थी क्राव आइस दुट अर हुच्ट फॉलाल को रोली थी था यह वह उन तो हम अप्र का आइक फिल अफ्लसा षेड है इसी को लेकर आही हूँ और फ्रेंड इनकी प्राय्ज मैं बता दू ये किरसेंथ इन्थेमों मुझे दो र्याल में मिले है और जितने पिटुनिया इसे मेरी G걸 एक-टाइम में मुझे ड्याल में मिले है और जीनिया भी एक रियाल में मिले हैं तो फ्रेंड्स आज की मेरी शॉपिंग इतनी है और आपको मेरी वीडियो अच्छी रगे तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा थैंक यू